Hello friends, welcome to Mantra tutorial. हम बात कर रहे हैं MAC सिस्टम के बारे में। इस ट्यूटोरियल में आप जानेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम MAC में किस प्रकार काम करते हैं, उसको स्टार्ट करने के बाद बेसिक जानकारी क्या होनी चाहिए, हम इसके बारे में आपको इस ट्यूटोरियल में बताएंगे। जब आप किसी सिस्टम को ऑन करते हैं MAC को, तो आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आती है, ठीक, स्क्रीन आएगी। अब स्क्रीन में क्या होता है कि इसके बाद आप क्या करेंगे, आपको करना क्या है ये सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। आप करना क्या चाहती हैं, आप कोई टाइप करना चाहती हैं, इंटरनेट पे जाना चाहती हैं, या कोई ऐसा जैसे आप Video Editing सीखना चाह रहे हैं तो Video Editing का कोई एप्लीकेशन आपको ओपन करना है, ये आपको पहले पता होना चाहिए। अब उसमें क्या बात बेसिकली क्या है कि इसमें यदि आपने विंडोज सिस्टम पे काम किया है तो सब कुछ वैसा ही काम होता है। कॉपी करना, पेस्ट करना, मूव करना, माउस को जैसे वर्क करता है माउस उसमें वैसे ही करता है। जैसे किसी चीज़ को ओपन करना हो तो डबल क्लिक करेंगे तो आराम ओपन हो जाएगा। किसी भी फोल्डर को ओपन करना हो तो ओपन कर सकते हैं। कहीं पे जो भी आप नॉर्मली काम करते हैं सिस्टम में सब कुछ उसी तरीके से होता है, यदि आपको पहले से का सिस्टम से फैमिलियर हैं तो। इसमें बस अंतर कुछ कीज़ का अंतर आता है, कुछ ऑप्शंस के अंदर अंतर आता है कि विंडो में कुछ और तरीके से होता था, MAC में कुछ और तरीके से होता है। अब इसमें आपके सामने सबसे पहला जो आपको स्क्रीन पे काम करने लायक जो चीज़ मिलती है वो होती है, यहाँ सबसे माउस को सबसे नीचे लेके जाएंगे, ये है डॉक, डी ओ सी के, इसे डॉक बोलते हैं। ये डॉक विंडो, ये डॉक विंडो में बेसिकली क्या होता है, इसमें सारे वो आइकन्स की लिस्ट होती है जिन सॉफ्टवेयर्स को हम ये सारे आइकन्स हैं, यदि आप इन पे डबल क्लिक कर देंगे वो सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। अब हर सॉफ्टवेयर का काम करने का तरीका और हर किसी का काम अलग-अलग होता है। हर सॉफ्टवेयर एक अलग मकसद से बनता है और वो काम अलग ही करता है। इसलिए आपको ये पता होना चाहिए कि आपको कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करना है, क्योंकि आपके सामने यहाँ स्क्रीन पे तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होंगे, लेकिन आपको किस सॉफ्टवेयर पे, आपको जैसे वर्ड पे काम करना है या टोस्टर यहाँ पर है, इसमें आपको टाइप कोई डीवीडी राइट करनी है, या ये नेट कनेक्टर है, नेट कनेक्ट करना है, ये FCP 10 है, एक सॉफ्टवेयर होता है Video Editing का, ये सिस्टम सेटिंग है, ये ऐप स्टोर ऑनलाइन स्टोर होता है वो है, ये फोटोशॉप है, ये प्रीमियर है, ये गाना सुनना होता तो आईट्यून का हम लोग प्रयोग करते हैं, कुछ टेस्ट वगैरह लिखना हो तो टेस्ट टू टेस्ट एडिट है, एमपेग स्ट्रीम क्लिप जिससे हम कन्वर्ट वगैरह करते हैं, ये FINAL CUT PRO है, ये स्क्रीन फ्लो, इस तरीके से बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स आपके यहाँ पर डॉक में बाय डिफ़ॉल्ट मिलते हैं, या जो सॉफ्टवेयर आप यूज करते हो, हो सकता वो सॉफ्टवेयर आपके यहाँ पर ना मिले, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हर सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। यहाँ पर कुछ सॉफ्टवेयर कम जो ऑपरेटिंग सिस्टम है MAC, वो कुछ एप्लीकेशंस तो आपको यहाँ देता है, लेकिन जो एप्लीकेशंस आप इंस्टॉल करते हो वो एप्लीकेशंस का आइकन यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। अब समस्या ये होती है कि आपको ये पता होना चाहिए आप कौन से एप्लीकेशन में काम करना है और वो एप्लीकेशन क्या है, कैसे वर्क करता है, ये आपको जानकारी होनी चाहिए, तभी आप उसमें काम कर पाएंगे। सबसे पहले हम आपको बताते हैं इस सिस्टम में एप्लीकेशन यदि आपके डॉक विंडो पे नहीं है तो आप कैसे लाएंगे। अब होता क्या है कि आप नए नए कभी-कभी कि इसमें डॉक विंडो पे जो एप्लीकेशंस हैं इनको आप कभी भी यहाँ से क्लिक करके ऊपर की तरफ जब हम मूव करते हैं, यहाँ पर स्क्रीन जाएं, इसको हम ऊपर की तरफ मूव करेंगे ना ऐसे, तो ये देखिए जलने जैसा आ रहा है ना, it, it means ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। मतलब किसी भी आइकन को आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं यदि वो यहाँ एक्टिव नहीं है तो। एक्टिव मतलब होता है यदि कोई एप्लीकेशन ओपन होता है तो भी आपको यहाँ पर उसका आइकन दिखाई पड़ता है, लेकिन क्लोज होने के बाद वो यहाँ से आइकन चला जाता है। लेकिन यदि कोई एप्लीकेशन ओपन है तो यहाँ से इसको डिलीट नहीं किया जा सकता। जब आप यदि वो परमानेंट यहाँ पे रखा गया है, दो तरीके होते हैं। एक होता है कि आपने उसके आइकन को यहाँ पहले से रखा हुआ है तो वो एप्लीकेशन ओपन हो या ना हो वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा। यदि वो एप्लीकेशन आपके यहाँ पर नहीं है और वो ओपन है तो जब तक वो ओपन रहेगा तब तक आपको यहाँ डॉक पे वो एप्लीकेशन का आइकन दिखाई पड़ेगा। जैसे वो एप्लीकेशन बंद हो जाएगा यहाँ से भी उसका आइकन हट जाएगा। तो एक होता है टेम्परेरी, जब तक आप ओपन रखेंगे तब तक दिखेगा। एक होता है उन आइकन्स को आप परमानेंट आप यहाँ ला के रख लीजिए, वो आपको परमानेंट दिखाई पड़ेंगे। अब परमानेंट यहाँ पे केवल उन्हीं आइकन्स को रखा जाता है जिनका आप डेली प्रयोग करते हो। ऐसा नहीं कि जिन एप्लीकेशंस को आपको यूज़ ही नहीं करना है वो एप्लीकेशंस आपने यहाँ पे रख दिया, बाद में इनका कोई यूज़ नहीं, फालतू में यहाँ पर भीड़ बढ़ा रहे हैं। तो आप केवल उन्हीं एप्लीकेशंस को रखिए जिन एप्लीकेशंस का आपको यूज करना है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि आपको प्रीमियर पे हमें एडिट करना, एडिटिंग करनी है। तो प्रीमियर पे एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ स्क्रीन पे डॉक पे प्रीमियर आइकन कैसे लाते हैं, वो एप्लीकेशन आपको कहाँ मिलता है, उसको कैसे ओपन करेंगे, इस बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल में सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching.